Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs of 28th of January 2022. तो गाइस आज है तारीख 28 जनवरी 2022 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, लेकिन उससे पहले गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID DeepakYadavEducation, चाहो तो आप लोग मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो और अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय द वे दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है ये वीडियो upsc और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करते हैं। ये वीडियो आपको प्रीलिम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। और फिर वीडियो के लास्ट में हम लोग वन वर्ड क्वेश्चंस को भी डिस्कस करते हैं, मतलब कि ये जो वन वर्ड क्वेश्चंस है इसको लास्ट में आपके साथ शेयर करूंगा। इन सभी के आंसर्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो लास्ट में इसको सॉल्व करने की कोशिश करना, जिससे कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होता हुआ नजर आएगा कि मैं इन क्वेश्चंस को प्रॉपरली सॉल्व कर पाया हूँ। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, अपने कल वाले वन वर्ड क्वेश्चन की आंसर की इसको देखेंगे, क्योंकि इनका डिस्कशन डेली बेसिस पर चलता है। कल आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत सेलिब्रेट करता है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे को हर साल कौन सी तारीख में, तो वो है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि naturally occurring radioactive substance ऐसे जो कि यहाँ पर नेगेटिव आयंस को प्रोड्यूस करते हैं, तो यहाँ पर वो हैं यूरेनियम और थोरियम। इनके बारे में कल मैं डिटेल्ड डिस्कशन ऑलरेडी कर चुका हूँ, अभी यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको रिविजन करवाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कॉन्जुगल राइट्स के रिगार्डिंग कि जो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 है और स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 है, इनके कौन-कौन से सेक्शन के अंदर कॉन्जुगल राइट्स के बारे में चर्चा की गई है। कॉन्जुगल राइट्स के दौरान हस्बैंड और वाइफ को पावर मिलती है कि अगर इनमें से कोई व्यक्ति मैरिज से विड्रॉ करता है तो वो लोग लोकल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जा सकते हैं उसको कंप्लेंट करने के लिए, अगर यहाँ पर जो विड्रॉ किया गया है वो बिना किसी रीजन के हुआ है तो। क्लियर हुआ। तो यहाँ पर हिंदू मैरिज एक्ट के 1955 में सेक्शन 9 के अंदर ये सारी चीजें मेंशन्ड हैं और स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के सेक्शन 22 के अंदर ये सारी चीजें आपको मेंशन देखने को मिलेंगी। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि जो हमारी केंद्र सरकार है उन्होंने एक एनुअल अवार्ड को बनाया है जिसका नाम है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। तो आखिरकार ये किस फील्ड में दिया जाता है, तो यहाँ पर कोई भी पर्टिकुलर इंडिविजुअल या फिर कोई भी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट अगर यहाँ पर डिजास्टर मैनेजमेंट के रिगार्डिंग काम करते हैं तो उनको ये अवार्ड दिया जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था जो बुर्किना फासो का मतलब नाम है, खासकर जो कंट्री है, इस कंट्री का नाम का मतलब क्या है, तो उसका नाम है land of the honest man. I hope आप लोगों ने इन सभी के आंसर्स बिल्कुल करेक्टली दिए होंगे।
नाउ स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने डिस्कशन को। ये है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग भारत के अंदर कहाँ पर स्टैंड करती है और हमारे आने वाले टाइम के गोल क्या क्या हैं। तो पहले तो आप देख पाओगे करंट इशू क्या है। The Hindu ने इस आर्टिकल को कवर किया है। हुआ क्या है, इंडिया इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन को अचीव करने वाला है 2026 तक लगभग 300 बिलियन डॉलर्स तक का, ठीक है। तो 300 बिलियन डॉलर्स तक का हम लोग अपना इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन को अचीव करेंगे 2026 तक, ये हमारा टारगेट है। हालांकि एक और टारगेट हमने सेट कर रखा है, वो पुराना टारगेट आपको देखने को मिलेगा, तो उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा कम है, बट फिर भी ये हमें काफी हद तक हेल्प करता हुआ नजर आएगा। तो अभी फिलहाल फोकस करना है करंट टारगेट के ऊपर, ये करंट जो इशू चल रहा है इसके बारे में, जैसा आप लोग यहाँ पर The Hindu के अंदर भी देख पा रहे होंगे। और ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर 3 के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सिलेबस यहाँ पर मेंशन्ड है, इसको आप लोग रिलेट कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं क्या-क्या होने वाला है। तो आने वाले 5 साल के लिए भारत ने एक रोड मैप तैयार कर लिया है, हमारा एक विजन है और उसको देखते हुए एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया है। उस डॉक्यूमेंट का टाइटल है 300 billion US dollars sustainable electronics manufacturing and exports by 2026। इस डॉक्यूमेंट को रिलीज किया गया है ministry of electronics and IT के साथ साथ इंडियन सेलुलर इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन के थ्रू। तो इन दोनों ने मिलकर यहां पर इस डॉक्यूमेंट को रिलीज किया। नाउ क्वेश्चन यह है, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक की कैटेगरी में काम करती है, but Indian cellular electronic association के बारे में ये जान लो, ये एक अपेक्स इंडस्ट्री है, एक ऊपर आने वाली इंडस्ट्री जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री के अंदर काम करती है, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग को लेकर यहां पर एक काम करती हुई नजर आती है। क्लियर हुआ? तो हमने आने वाले 5 साल के लिए क्या टारगेट रखा, 300 बिलियन डॉलर्स का टारगेट रखा है, 2026 तक हमें अचीव करना है। इतने पैसा का हम लोगों को अपने इलेक्ट्रॉनिक मार्केट को खड़ा करना है। नाउ अगर हम लोग ग्रोथ देखें तो यहां पर देखो काफी सारी ग्रोथ देखने को मिलेगी। इस डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग बात करें तो इन्होंने बताया कि देखो करंट लेवल जो आज के टाइम पर प्रोडक्शन हो रहा है उससे काफी ज्यादा होने वाला है। आने वाले 5 साल में हम देख पाएंगे 400% से इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ जो आज के टाइम पर मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, ये लगभग हम लोग आने वाले कुछ सालों के अंदर, अ, लगभग 100 billion US dollars annually cross करते हुए नजर आएंगे। मतलब हर साल 100 बिलियन यूएस डॉलर्स का प्रोडक्शन करेंगे, खासकर मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा टारगेट देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये जो टारगेट है 100 बिलियन डॉलर्स का, ये करंट टारगेट से काफी ज्यादा है। जो आज के टाइम पर हम लोग जितना पैसा जनरेट कर रहे हैं वो लगभग आप देख पाओगे 30 बिलियन डॉलर्स तक का हम लोग मार्केट अचीव कर चुके हैं। तो इसको बढ़ाकर 100 बिलियन डॉलर्स तक हम लोग पहुंचाने वाले हैं। क्लियर हुआ? तो अब एग्जैक्टली बात क्या की गई कि आखिरकार हम लोग क्या-क्या प्रोड्यूस करेंगे, किस किस को चीज़ों को मैन्युफैक्चर करेंगे। तो यहाँ पर आप उनका देख पाओगे डेटा दिया गया, जैसे कि मोबाइल फोन्स के ऊपर काम किया जाएगा, है ना, आईटी हार्डवेयर हो गया, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे टीवी, ऑडियो, लैपटॉप, टैबलेट हो गए, एलईडी लाइट्स हो गई, ठीक है, और प्रिंटेड सर्किट बोर्ड हो गए, टेलीकॉम इक्विपमेंट्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें हैं जिनका प्रोडक्शन करेंगे, क्योंकि देखो भारत आज के टाइम पर इन चीज़ों को कहीं ना कहीं इंपोर्ट कर रहा है चाइना से और भी वेरियस कंट्री से। तो हम लोग बहुत सारी कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंट हैं। दैट इज़ वाई हम लोग को रिक्वायरमेंट है कि हम लोग इस प्रकार का एक डॉक्यूमेंट आए और इस प्रकार का हम लोग अपने टारगेट को एक तरीके से डिसाइड करें। अब डिसाइड भी हो चुका है, आने वाले पाँच सालों में हम इसको अचीव करेंगे, फोकस करेंगे हम अपने कंट्री के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग करें, अपने खुद के डोमेस्टिक मार्केट को उठाएं और वो फिर जो सामान है अगर हम लोग कंजम्पशन के बाद ज़्यादा बचा पाते हैं तो उसको एक्सपोर्ट भी करें, एक्स्ट्रा इनकम को जनरेट करें। ये हमारा गोल रहने वाला है। अब इसके अंदर काफ़ी सारे चैलेंजेस भी आने वाले हैं। चैलेंजेस क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों हो सकते हैं, मतलब नॉन टैरिफ बैरियर्स जैसे कोटास वगैरह होते हैं या फिर टैरिफ जैसे टैक्सेस और इन चीज इन चीज़ों के रिगार्डिंग काफ़ी सारे चैलेंजेस देखने को मिल सकते हैं। बट पर्टिकुलरली इतने ज़्यादा चैलेंज नहीं है, लेकिन हम लोग को बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। फिर एट द लास्ट यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट ने सजेशन ये भी दिया कि अगर आप लोग ये टारगेट लेकर चल रहे हो कि हाँ हमें 300 बिलियन डॉलर तक का इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग का मार्केट खड़ा करना है 2025-26 के अंदर अंदर, तो इस टारगेट के अंदर आपको प्राइमरी फोकस रखना पड़ेगा कि इंसेंटिव्स के ऊपर, कि आप इंसेंटिव्स के थ्रू अपने मार्केट को और ज़्यादा बड़ा करो, इंसेंटिव्स पे इंसेंटिव्स देकर आप लोग यहाँ पर अपने प्रोडक्शन ऑफ स्किल को और ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हो। क्लियर हुआ? अब यहाँ पर यह बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो इंडिया का इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री आज के टाइम पर कहां पर स्टैंड करता है और पहले कहां पे था, मैं आपको बताता हूं। ठीक है, इसको कंपेयर किया गया है पास्ट और प्रेजेंट से। देखो अगर आप 2015-16 के बीच में देखोगे तो वही इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग का जो सेक्टर है वो 37.1 बिलियन डॉलर्स का हुआ करता था, लेकिन 2020-21 के अंदर यही मार्केट उठकर 67.3 बिलियन डॉलर्स का हुआ है। और अब यहाँ पर देखो इसकी रिक्वायरमेंट और ज़्यादा हो चुकी है, डिमांड और ज़्यादा हो चुकी है। अब आने वाले टाइम पर ये और ज़्यादा आगे बढ़ेगा और इस पर भारत काम भी करेगा। लेकिन अभी यहाँ पर थोड़ा सा घाटा चल रहा है इसके अंदर, पता है क्यों? क्योंकि आप देख पा रहे होंगे मैंने 2015 और 2020 का टारगेट बताया। 2020 में कोविड आ चुका था, अब कोविड की वजह से हमारी ग्रोथ हैम्पर हो चुकी थी, खासकर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन के अंदर ये ग्रोथ हैम्पर हुई, जिसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स आई। ठीक है, हमारा जो टारगेट था बेसिकली जो हम लोग अपने प्रोडक्शन के ऊपर चल रहे थे उसके अंदर काफ़ी गिरावट देखने को मिली। जो हम 67.3 बिलियन डॉलर्स तक पहुंचे थे इसके अंदर काफ़ी गिरावट देखने को मिल चुकी थी, जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो उसके बाद हम लोगों ने अब डिसाइड भी किया है, प्लस इस डॉक्यूमेंट ने यह भी बताया कि भारत का एक अब कंप्लीट शिफ्ट स्ट्रैटेजी रहने वाली है। हम लोग क्या करेंगे, जो आज के टाइम पर इंपोर्ट कर रहे हैं दूसरे नेशन से, उसका एक सब्सटीट्यूट तैयार करने वाला है। और सब्सटीट्यूट क्या होगा कि हम अपने कंट्री के अंदर प्रोडक्शन करेंगे, जिसको हम लोग मेक इन इंडिया बोल रहे हैं, make in India for the world. मतलब हम लोग अपने कंट्री के अंदर, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, प्रोडक्शन करेंगे, कंज्यूम करेंगे, कंज्यूम करने के बाद जो बचेगा हम लोग उसको एक्सपोर्ट भी करेंगे, उससे भी इनकम जनरेट करेंगे। तो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के अंदर भारत का आने वाले पांच साल के अंदर ये टारगेट होने वाला है। ठीक है, इस स्लाइड को स्किप भी कर सकते हो, बट यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ क्या बात की जा रही है। देखो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के अंदर भारत सरकार के क्या क्या इनिशिएटिव है, उस इनिशिएटिव के बारे में बताया गया है। इसको रीड अप कर सकते हो, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे बिल्कुल भी।
वीडियो को जितना कंप्रेस कर सकेंगे, जितना छोटा करेंगे उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा, टाइम वेस्ट बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं करने वाले, ठीक है। सेकंड आर्टिकल अगेन बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, environment management plan for Najafgarh hill के बारे में चर्चा की गई। तो ये नजफगढ़ हिल है, झील है बेसिकली, हिल कह रहा हूँ, नजफगढ़ जो झील है इसके बारे में जानेंगे। प्लस आखिरकार यहाँ पर किस किस चीज़ के बारे में चर्चा की गई है, करंट इशू क्या है। देखो यहाँ पे इंडियन एक्सप्रेस ने इस आर्टिकल को कवर किया है। जो एनजीटी है मतलब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, इन्होंने डायरेक्शन दिया किसको, दिल्ली को और हरियाणा को, कि आप जो ये नजफगढ़ झील आपको देखने को मिलेगा इसको रिस्टोर करो। यहाँ पे पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, अल्टीमेट लेवल पर पोल्यूशन है, तो जल्दी से इसको रिस्टोर किया जाए तो ही ज़्यादा बेहतर रहने वाला है, ये यहाँ पर बताया गया। ये जो नजफगढ़ झील है ये बेसिकली अपने आप में एक ट्रांस बाउंड्री वेटलैंड देखने को मिलेगा, मतलब कि आप देख पाओगे दो जगह को, दो जगह की बाउंड्रीज को क्रॉस कर रहा है। दिल्ली हरियाणा की बाउंड्री, बाउंड्री के ऊपर आपको ये देखने को मिलेगा, दिल्ली हरियाणा के बॉर्डर के ऊपर ये झील आपको देखने को मिलती है, इसी बॉर्डर के बीच में। अब ये जो आर्टिकल है आपका जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सिलेबस के अंदर टॉपिक्स मेंशन्ड है environmental pollution and degradation. Now जब हम लोग नजफगढ़ झील के बारे में बात करते हैं तो आप लोग देख पाओगे ये ओरिजिन कहाँ से होती है, अरावली हिल से, राजस्थान से हरियाणा बॉर्डर तक आपको देख पाने को मिलेगी। प्लस ये वाला रीजन आप देख पाओगे, इधर आपको दिल्ली नजर आएगा, इधर आपको गुड़गांव नजर आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे नजफगढ़ लेक, आपको ये जो झील है आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। ये बाउंड्री पर है, इसी वजह से इसको ट्रांस बाउंड्री वेटलैंड बोला गया है। क्लियर हुआ? तो इस झील के बारे में जरूर याद रखना, ये कहाँ पे लोकेटेड है तो मैंने आपको बताया ये साउथ वेस्ट दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। हालांकि जो गुड़गांव वाला बॉर्डर है, गुरुग्राम और दिल्ली वाला जो बॉर्डर है, वहीं बॉर्डर के पास में ही आपको ये नजफगढ़ झील देखने को मिल जाती है। नाउ बोला जाता है कि आज के टाइम पर ये जो झील है ये बहुत ज़्यादा कूड़े करकट से भरी पड़ी है, बहुत ज़्यादा सीवेज यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आ, गुरुग्राम से बहुत सारे यहाँ पर सीवेज निकलता है, ठीक है। और भी बहुत सारे यहाँ पर इसके आसपास के विलेजेस हैं, मतलब दिल्ली के जो बहुत सारे छोटे मोटे गाँव हैं वहाँ से भी बहुत सारा कूड़ा फेंका जाता है। तो मतलब आज के टाइम पर ये जो झील है वो बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो चुकी है। ओवरऑल कहने का पर्पज़ ये है। और इस झील का मेन जो पोर्शन आप देख पाओगे, बहुत सारा जो पोर्शन है बेसिकली वो हरियाणा के अंदर भी देखने को मिलता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आप लोग को यहां पर यह भी देखने को मिलेगी, बहुत सारी बर्ड की स्पीशीज, यानी कि बहुत सारी आप कह सकते हो पक्षियों की जो प्रजातियां हैं वो इस झील पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। आप जैसे कि इजिप्टियन वल्चर हुआ, sarus crane, steppe eagle, greater spotted eagle हो गया, इंपीरियल ईगल हो गया, ये सारी आप देख पाओगे जो बर्ड्स हैं इनकी प्रजातियां इस झील पर देखने को मिलती हैं। और ये जो बर्ड्स हैं इनके साथ साथ सेंट्रल एशियन फ्लाई अवे की माइग्रेटिंग बर्ड्स भी। इसका मतलब क्या है? देखो इसका मतलब क्या होता है, बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं। माइग्रेटरी बर्ड्स मतलब जो लंबा सफर तय कर रही हैं, लंबे सफर तय करने के बाद यहाँ पर एक पर्टिकुलर जगह पर आ रही हैं। अब सेंट्रल एशिया फ्लाई अवे कौन सा है मैं आपको बता चुका हूं। देखो सॉरी यहाँ पर अभी हम लोगों ने ये देखा है, आपको मालूम होगा कि इन बर्ड्स के साथ साथ यहाँ पर बहुत सारी बर्ड्स देखने को मिलेंगी जो कि यहाँ पर सेंट्रल एशियन फ्लाई अवे से माइग्रेट करती हैं। देखो फ्लाई अवे क्या है, यहाँ पे आप देख पाओगे वर्ल्ड मैप हुआ, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये हमारा महान भारत हुआ है ना। अब यहाँ पर आपको तीन अलग-अलग कलर नजर आए होंगे। ये जो ग्रीन वाला कलर है ये होता है सेंट्रल एशियन इंडियन फ्लाईवे, ठीक है, आप कह सकते हो सेंट्रल एशियन और इंडियन फ्लाईवे देखने को मिलेगा।
मतलब यहाँ पर जो पक्षी रहते हैं, यहाँ पर देख पाओगे यहाँ फ्लाई करते हैं, इंडिया में आते हैं, ये माइग्रेशन हुआ। यहाँ बड़ी दूर से आए, सेंट्रल एशियन कंट्री से निकल कर आए, इंडिया में आए, तो यहाँ पर आप देख पाओगे इसको माइग्रेशन बोलते हैं। इसी प्रकार से आप जब ये ब्लू वाला पोर्शन देख पा रहे होंगे, ये ईस्ट एशियन ऑस्ट्रेलियन फ्लाईवे देखने को मिलता है। इसको हम लोग ईस्ट एशियन ऑस्ट्रेलियन फ्लाईवे कहते हैं। यहाँ पर आप कह सकते हो यहाँ से बर्ड्स माइग्रेट करती हैं इस वाले रीजन में, यहाँ से बर्ड्स इधर और यहाँ से इधर। उसका जो ये पिंक वाला आपको रीजन दिख रहा है, इसको हम लोग वेस्ट पैसिफिक फ्लाई अवे बोलते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना, बेसिकली जो फ्लाई अवे हैं ये माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए हैं, जो बर्ड्स काफ़ी लंबा ट्रैवल कर रही हैं, लंबा ट्रैवल करके आ रही हैं, ठीक है। तो आपने झील का इंपॉर्टेंस समझ लिया कि नजफगढ़ झील कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी पक्षियों की प्रजातियां यहाँ पर रहती हैं। आज के टाइम पर पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, तो मेन पर्पस बस इतना ही है कि एनजीटी ने अभी बोल दिया दिल्ली और हरियाणा से कि आप लोग यहाँ पर पोल्यूशन को कम कर दो, और पोल्यूशन को कम करने के लिए आपको एनवायरमेंट मैनेजमेंट प्लान का यूज़ करना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया था, यहाँ पर आप देख पाओगे स्टार्टिंग में इनको डायरेक्ट किया कि आप अपना जो एनवायरमेंट प्लान मैनेजमेंट प्लान है इसको लागू करो और यहाँ पर इसको पोल्यूशन को कम करो। अब जो ये टॉप प्रायोरिटी क्या है, देखो टॉप प्रायोरिटी बस बेसिकली यही है कि जो ये नजफगढ़ झील है इसका जो एरिया आपको देखने को मिलेगा ये सब यहाँ पर वेटलैंड कंजर्वेशन मैनेजमेंट रूल्स 2017 के अंडर में आता है। तो यहाँ पर बेसिकली पर्पज यही है कि इसको एक प्रोटेक्शन दी जा सके और इसको मैनेज किया जा सके और जो भी यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज़ की जा रही हैं उनको रोका जा सके, ठीक है, उनको रेगुलेट किया जा सके जिससे पोल्यूशन को हम लोग कम से कम कर सकें, ठीक है। बेसिकली मेन पर्पज क्या है, पोल्यूशन को कम करना। और ये सारी बातें एनजीटी ने डायरेक्ट करी है, मैंने आपको अभी बताया था, तो एनजीटी के बारे में भी जरूर जान लो क्योंकि प्रीलिम्स में आपसे क्वेश्चन बन सकता है। जब हम लोग नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली ये एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है जिसको नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के अंडर में बनाया गया है। और इस बॉडी का मेन काम यही है कि हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन दे, एनवायरनमेंट को यहाँ पर प्रोटेक्ट करने के साथ साथ जो हमारे फॉरेस्ट हो गए, नेचुरल रिसोर्सेज हो गए, इनको भी यहाँ पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने का ये काम करती है। और उसके बाद देखो ये जो एनजीपीटी है, एनजीटी है, एनजीटी, एनजीटी को हम लोगों ने एस्टेब्लिश किया। इसी के साथ जो भारत है, भारत यहाँ पर दुनिया में तीसरी कंट्री बन चुका था जिसने एनवायरनमेंट को लेकर कुछ ऐसा स्टेप उठाया था। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन कंट्रीज ने ऐसी कोई बॉडी लेकर आए थे जो कि एनवायरनमेंट को लेकर काम कर रही थी, बट भारत यहाँ पर एनजीटी को लेकर आया और इसी के साथ तीसरी कंट्री बना जिसने यहाँ पर इस प्रकार का ट्रिब्यूनल को क्रिएट किया। क्लियर हुआ। और एनजीटी का मेन काम यही है कि बेसिकली यहाँ पर ये आ, बहुत सारे जो डिस्प्यूट आते हैं अलग अलग लॉज के अंदर, जैसे वाटर सेस एक्ट हो गया, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट हो गया, इन डिस्प्यूट्स को देखने का काम करता है, इन इश्यूज को देखने का काम करता है, इसमें अपना एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। उसके बाद एनजीटी के आज के टाइम पर आप देख पाओगे पांच छोटे छोटे सेटिंग्स देखने को मिलेंगे। एक न्यू दिल्ली के अंदर तो मेन हेडक्वार्टर है, उसके बाद भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई के अंदर भी यहाँ पर इसके छोटे छोटे चार ऑफिस देखने को मिल जाते हैं। क्लियर हुआ? तो दूसरा आर्टिकल भी हमारा हो चुका है पूरी तरह से क्लियर। तो मैंने यहाँ पर वीडियो को तैयार किया है कि आप प्रीलिम्स में काफ़ी हेल्प करेगा। ये आर्टिकल्स हम लोग मिस कर देते हैं। ये आर्टिकल्स the Hind, The Hindu के और इंडियन एक्सप्रेस के और पीआईबी के, ठीक है, ये अलग अलग वेबसाइट से लिए गए आर्टिकल हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होते हैं, प्लस ये ज़्यादा इनकी डिटेलिंग कवर की नहीं जाती और इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं।
अगले आर्टिकल में बात की गई है बेसल स्टैम रॉट के बारे में। एक बेसिकली फंजाई है जिसके बारे में चर्चा की जा रही है। आर्टिकल आप देख पाओगे यहाँ पर यह The Hindu का है। हुआ क्या है, दो प्रजातियां मिली हैं फंजाई की। फंजाई जो फंगस आप लोग बोलते हो, तो इसकी दो स्पीशी मिली हैं, ठीक है। और ये जो स्पीशी है कहीं ना कहीं ये एसोसिएटेड है बेसल स्टेम रॉट से, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो जो पेड़ का स्टेम है वहां पर एक तरीके से उस पेड़ को सड़ा देती है ये फंजाई। तो फंजाई अपने आप में खतरनाक देखने को मिलेगी। फिलहाल जरूर ध्यान रखना अब ये फंजाई कैसे फाउंड करी गई है। कुछ रिसर्चर्स हैं केरला के जिन्होंने यहाँ पर दो नई फंजाई, फंजाई की दो नई प्रजातियों को अभी फाउंड किया है, ठीक है, उनको आइडेंटिफाई किया है। अब ये जो प्रजातियां हैं ये एक फैमिली से बिलोंग करती हैं, जीनस गैनोडर्मा, ठीक है, नाम याद रखना, जीनस गैनोडर्मा के नाम से यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। इसी फैमिली से दो फंजाई की प्रजातियां हैं जो कि बिलोंग करती हैं, और वो दो फंजाई के नाम क्या है मैं अभी आप लोग को आगे बताऊंगा। लेकिन बोला गया कहीं ना कहीं जो फंजाई है जो कि जेन-, गैनोडर्मा से बिलोंग कर रही हैं, ये कहीं ना कहीं कोकोनट स्टेम रॉट डिजीज से एसोसिएटेड है। मतलब जो कोकोनट का पेड़ है, ठीक है, उसके अंदर काफी बुरी हालत कर देती है, उसकी जो स्टेम है उसको सड़ा देती हैं, ठीक है। कोकोनट का जो स्टेम है उसको सड़ा दिया जाता है। मैं अभी आपको कुछ पिक्चर वगैरह भी दिखाऊंगा। तो आर्टिकल आपका जीएस पेपर 2 और 3 दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, हेल्थ और एनवायरनमेंट दोनों के पर्सपेक्टिव से। तो बेसिकली क्या है, ये दो फंजाई की स्पीशी हैं, इनका नाम जरूर ध्यान रखना। एक का नाम है गैनोडर्मा केरालेंस, उसका दूसरे का नाम है जी सियोडा एपेलेटनम करके यहाँ पर आपको नाम देखने को मिलेगा। इसको जरूर ध्यान रख सकते हो क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चंस एनवायरनमेंट के रिगार्डिंग पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अब होता क्या है यहाँ पर, मैंने आपको बताया इसमें बेसल स्टैम रॉट होता है, मतलब कि आप देख पाओगे इस प्रकार से पेड़ के अंदर ये फंगस लग जाती है। यहाँ पर इस प्रकार से आप देख पाओगे इंडिया के अंदर ये जो रेडिश ब्राउन कलर है, इसके, अ, रेडिश ब्राउन कलर का यहाँ पर ये ऊजिंग देखने को मिलती है, बाहर निकलता है। तो मतलब ये पेड़ कहीं ना कहीं सड़ रहा है। और इसके पीछे का कारण क्या है, इसके पीछे का कारण है ये फंजाई। क्लियर हुआ? तो बेसिकली मेन पर्पस यही है। नाउ ये जो इन्फेक्शन है ये स्टार्ट होता है रूट से, मतलब पेड़ की जो जड़ है वहां से स्टार्ट होता है। फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इस पेड़ का जो कलर है वो उड़ने लगता है, डस्ट कलर होने लगता है। इसकी जो स्टैम है, जो टहनियाँ है वो बेसिकली सड़ने लगती हैं, पत्ते सड़ने लगते हैं। तो ये इस प्रकार से नुकसान पहुंचाता है। लेकिन ध्यान रखना है ये जो फंजाई है ये नुकसान कोकोनट पाम को ही पहुंचा रहा है, जो कोकोनट के पेड़ है उनको ही पहुंचा रहा है, ठीक है। कोकोनट पाम जिसको हम लोग साइंटिफिकली जानते हैं कोकस न्यूसीफेरा के नाम से, ठीक है, उनको ये मतलब खत्म ही कर देता है उन पेड़ों को। यहाँ पे आप देख पाओगे इस प्रकार से इनकी पेड़ की हालत हो जाती है। और मैंने आपको बताया इसमें से एक रेडिश ब्राउन कलर की ऊजिंग होती है, ये ऊजिंग आप देख पाओगे, मतलब ये रेडिश ब्राउन कलर का कुछ निकल रहा है इसमें से, है ना, ये चीजें देखने को मिलती हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया कि अगर ये जो कोकोनट पाम है, अगर ये इस फंजाई से अफेक्ट हो जाता है, मतलब इस फंजाई ने इसको इन्फेक्ट कर दिया, जकड़ लिया इसको, तो इससे क्या होगा, ये पेड़ खत्म ही हो जाता है। मतलब एक बहुत बड़ा मतलब लॉस देखने को मिलता है, वो पेड़ रिकवर कर ही नहीं पाता, बहुत मुश्किल है उस पेड़ को रिकवर करना, ऐसा बताया जाता है। अब इससे आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा कंसर्न है। कंसर्न क्या है कि 2017 कुछ एस्टिमेट है जिसमें बताया गया इंडिया के अंदर लगभग 12 मिलियन जो पीपल है वो कहीं ना कहीं कोकोनट फार्मिंग के ऊपर डिपेंडेंट है। तो अगर ये फंजाई अभी जो डिस्कवर किया गया है ये अगर ज़्यादा मात्रा में देखने को मिले तो कोकोनट के पेड़ तो बर्बाद कर देगा, कोकोनट के पेड़ बर्बाद होंगे तो जो फार्मर्स है उनकी इनकम वगैरह भी डाउन हो जाएगी, ये ऐसा देखने को मिल सकता है। क्लियर हुआ? तो फंजाई क्या होती है मैंने आपको बता दिया। फंजाई यहाँ पर इसको आप सिंगल सेल भी बोल सकते हो या फिर यहाँ पर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म भी देखने को मिल जाता है ये। उसके बाद ये जो फंजाई है ये ज़्यादातर आप लोगों को देखने को मिलता है लैंड के ऊपर, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो सॉइल के ऊपर, प्लांट के ऊपर देखने को मिलता है। सी वाटर, फ्रेश वाटर के अंदर बहुत कमी है, बट यहाँ पर आप सॉइल प्लांट के ऊपर देख पाओगे। ऐसे ये जो फंजाई है जैसा आप लोग पिक्चर में देख पा रहे होंगे ऐसे जम जाती है व्हाइट कलर की, है ना। और सबसे बड़ी बात क्या है ना, ये जो छोटे छोटी फंजाई होती है ये एनिमल्स के अंदर बहुत सारी बीमारियों को प्रोड्यूस कर देती है, और ना केवल एनिमल के अंदर ही, इंसानों के अंदर भी स्किन डिजीज हो जाती हैं, ठीक है। अगर ये फंजाई किसी ह्यूमन बीइंग को इन्फेक्ट कर दे तो उस ह्यूमन बीइंग को स्किन से रिलेटेड, ठीक है, स्किन से रिलेटेड बहुत सारी डिजीज देखने को मिलती हैं, जैसे कि एथलीट फुट हो गया, रिंग वॉर्म हो गया, ठीक है, आपने देखा होगा दाद वगैरह हो जाता है, ठीक है, आ, मतलब रिंग वॉर्म को कुछ और बोलते हैं मेरे ख्याल से, है ना, गोल गोल सा यहाँ पर छत्ता पड़ जाता है, उसका थ्रश हो गया। मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ, ये आप देख पाओगे एथलीट फुट ये यहाँ पर हो जाता है किसकी वजह से, ये सिर्फ और सिर्फ इस फंजाई की वजह से देखने को मिलेगा, अगर इस फंजाई से यहाँ पर कोई इन्फेक्ट हुआ है तो। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे इसको थ्रश बोलते हैं, थ्रश आप देख पाओगे यहाँ पर किस प्रकार से मुंह में देखने को मिला है, ऐसी रिंग वॉर्म होता है। तो ये बीमारियां हो जाती है, तो ध्यान रखना। आई होप आप लोग इसको भी अच्छे से क्लियर कर पाए हो। एनवायरमेंट का एक क्वेश्चन आप लोग का तैयार हो चुका है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इंटरनेशनल काउंटर टूरिज्म 2022 के बारे में चर्चा की गई है। अपने आप में इंपॉर्टेंट इशू है, करंट इशू इंडियन एक्सप्रेस के अंदर पब्लिश हुआ है। हुआ क्या है, यूनाइटेड नेशन को रिकग्नाइज करना चाहिए phobia against Hindus Buddhist Sikh, ऐसा इंडिया के थ्रू स्टेटमेंट आया है। इंडिया ने स्टेटमेंट दिया किसके अंदर, इंटरनेशनल काउंटर टेररिज्म कॉन्फ्रेंस के अंदर। ये कॉन्फ्रेंस हुई है साल 2022 वाली। इस कॉन्फ्रेंस को किसने ऑर्गेनाइज किया है, ध्यान से सुनना, इस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया है ग्लोबल काउंटर टेररिज्म काउंसिल ने। जो ग्लोबल काउंटर टेररिज्म काउंसिल है ये एक खुद इंटरनेशनल थिंक टैंक काउंसिल देखने को मिलता है, और इसका मतलब एक कॉम्प्रहेंसिव मिशन है। कॉम्प्रहेंसिव मिशन यही है कि टेररिज्म को कम किया जाए। आज के टाइम पर जो ये लोग हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पर अफेक्ट हैं इस टेररिज्म से, तो उनको बचाया जाए, टेररिज्म को प्रिवेंट किया जाए, ठीक है, इसको रोका जाए, कॉम्बैट इससे लड़ा जाए, ठीक है, काउंटर किया जाए इसको। तो ये बेसिकली यहाँ पर मेन पर्पज है। तो ये जो पूरा का पूरा कॉन्फ्रेंस हुआ है इसका मेन पर्पज यही है कि इंटरनेशनल काउंटर टेररिज्म कॉन्फ्रेंस, आपको नजर आ रहा होगा काउंटर टेररिज्म मतलब आतंकवाद को काउंटर करने के लिए कॉन्फ्रेंस रखा गया था, जहां पर भारत के थ्रू क्या बोला गया मैं आपको बताऊंगा। आर्टिकल आप देख पाओगे जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। भारत ने क्या मुद्दे उठाए, भारत ने पहला मुद्दा उठाया है एमरजेंस ऑफ न्यू रिलीजियोफोबिया।
आपने सुना होगा इस्लामोफोबिया कि हाँ इस्लाम के अगेंस्ट में यहाँ पर डर फैलाया जा रहा है, ठीक है। क्रिश्चियनोफोबिया सुना होगा, एंटी सेमिटिज्म नहीं सुना होगा, एंटी सेमिटिज्म बहुत से लोगों ने सुना होगा, जो ज्यूज के अगेंस्ट में यहाँ पर आप कह सकते हो देखने को मिलता है। ज्यूज के अगेंस्ट में डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है, इनके प्रति काफी भेदभाव देखने को मिलता है, उसको हम लोग एंटी सेमिटिज्म बोलते हैं। तो आपने ये तो सुना होगा, लेकिन भारत ने बोला कि इनके अलावा भी बहुत सारा फोबिया है, जैसे कि हिंदूज के अगेंस्ट भी है, बुद्धिस्ट के अगेंस्ट भी, सिख्स के अगेंस्ट भी। तो ये भी एक मैटर ऑफ कंसर्न है और ज़रूरत है कि इनको भी यहाँ पर आप रिकग्नाइज करो कि हाँ इनके अगेंस्ट में भी यहाँ पर ये अत्याचार होता है, ना केवल यहाँ पर इनके अगेंस्ट में, मतलब इन अगेंस्ट के भी जो हिंदूज हैं, बुद्धिस्ट हैं और सिख्स हैं, इनके अगेंस्ट में भी आप देख पाओगे काफ़ी हद तक फोबिया दिखाया जाता है, काफ़ी हद तक कंसर्न दिखाया जाता है। तो भारत ने यहाँ पर बोला है कि आपको सभी तरफ सभी रिलीजस को अच्छे तरीके से देखना पड़ेगा, ठीक है। तो इंडिया का ये स्टेटमेंट आया। दूसरा यहाँ पर इंडिया ने बोला है लेबलिंग ऑफ टेररिज्म को लेकर। इंडिया ने बोला देखो टेररिज्म बेसिकली यहाँ पर कोई एक पार्ट नहीं है, टेररिज्म को आप लोग अलग-अलग चीज़ के अंदर कैटेगराइज कर सकते हो। टेररिज्म कैसे भी हो सकता है, वॉयलेंट एक्सट्रीमिज्म हो गया, ठीक है, राइट विंग एक्सट्रीमिज्म जो कि हमारे नक्सलवाद वगैरह देखने को मिलता है, ठीक है, या फिर एथनिकल मोटिवेटेड वॉयलेंट एक्सट्रीमिज्म हो गया, तो कुछ इस प्रकार के वॉयलेंट नेशनलिज्म हो गया। तो ये सब टेररिज्म की कैटेगरीज हैं। टेररिज्म को अलग-अलग कैटेगराइजेशन किया गया है और भारत ने बोला देखो ये सब अपने आप में डेंजरस है। और जो ग्लोबल काउंटर टेररिज्म की स्ट्रैटेजी है, इसका मेन काम यही है कि टेररिज्म चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, उसकी निंदा होनी चाहिए, उसको खत्म करना चाहिए, उसको रोकना चाहिए। तो इस कॉन्फ्रेंस के अंदर भारत ने एग्जैक्टली क्या बोला है वो इस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया। तो क्या बोला मैंने आपको बता दिया। आप कह सकते हो कि रिलीजियोफोबिया का एक नया मुद्दा उठाया कि अभी यहाँ पर आपने इस्लामोफोबिया, एंटी सेमिटिज्म के अलावा भी हिंदू फोबिया और बुद्धिस्ट सिख के फोबिया भी यहाँ पर देखने को मिलता है, तो उसका भी एक मैटर ऑफ कंसर्न है, उसके ऊपर भी आप ध्यान दो। क्लियर हुआ? अब उसके बाद मैंने यहाँ पर एक टॉपिक ऐड कर रखा है टेररिज्म इन इंडिया करके, कि इंडिया के अंदर टेररिज्म की क्या सिचुएशन है। तो आप पहले यहाँ पर देख पाओगे, मतलब इंडिया के अंदर टेररिज्म के अगेंस्ट में क्या-क्या लॉज हैं। एक तो हमारे पास यूएपीए है, आपको मालूम होगा, इसकी फुल फॉर्म है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट। इस ये यहाँ पर एंटी टेररिज्म के रिगार्डिंग काम करता है, एक एंटी टेररिज्म लॉ है, आतंकवाद को रोकता है। उसके बाद हमारे नेशनल सिक्योरिटी गार्ड देखने को मिलेंगे, ये पैरामिलिट्री फोर्स हैं, इनका मेन काम भी यहाँ पर काउंटर टेररिज्म है, मतलब आतंकवाद को काउंटर करते हैं, ठीक है। जो हाइजिंग हाईजैकिंग ऑपरेशन होते हैं उनको भी रोकते हैं। और इंडिया के अंदर आप देख पाओगे कुछ रीजन्स देखने को मिलेंगे, पंजाब वाला रीजन, कश्मीर वाला रीजन, ठीक है, कुछ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स देखने को मिलेंगे जहां पर थोड़ा सा ज़्यादा टेररिज्म हम लोग देख पाते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर नक्सलवाद वगैरह भी देखने को मिल जाता है। क्लियर हुआ? तो ये चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई हैं। I hope आप लोगों को सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से एक एक करके क्लियर हो रही हैं। तो ध्यान रखना, अभी इस आर्टिकल में ध्यान रखने वाली बात यह है कि इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के बारे में जान लेना और साथ ही साथ इस कॉन्फ्रेंस को किसने ऑर्गेनाइज किया था उसका नाम जरूर जान लेना। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। आज का लास्ट आर्टिकल बात करता है एक्सपोर्ट ऑफ घेरकिन्स को लेकर। घेरकिन्स क्या होते हैं, यहाँ पर आप देख पाओगे जिसको हम लोग क्यूक्यूम्बर बोलते हैं, खीरा बोलते हैं। हालांकि यहाँ पर एक कंडीशन अलग होती है घेरकिन्स की, यहाँ पर अचार बना दिया जाता है, उसको हम लोग घेरकिन्स बोलते हैं।
तो अभी भारत ने एक्सपोर्ट किया है, इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं ध्यान रखने के लिए। यहाँ पर भी एक करंट इशू क्या है तो आप देख पाओगे पीआईबी ने, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, हमारी सरकार ने डायरेक्टली डेटा पब्लिश किया है और बताया कि इंडिया एक लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन चुका है घेरकिन्स के मामले में पूरे दुनिया में। तो भारत में, भारत आप कैसे कहते हो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा ये घेरकिन्स को एक्सपोर्ट करता है। घेरकिन्स क्या होता है? पिकलिंग क्यूकम्बर। यहाँ पर आप देख पाओगे एक तरीके से क्यूकम्बर का अचार आप कह सकते हो, ठीक है, खीरे का अचार आप कह सकते हो। इसके ऊपर कुछ विनेगर वगैरह जो हमारा सिरका वगैरह होता है वो डाल दिया जाता है, ठीक है। तो भारत ने लगभग 2020-21 के अंदर अगर हम देखें तो बहुत कुछ अचीव किया है इस घेरकिन्स के मामले में। लगभग बताया गया one lakh twenty three thousand eight hundred and forty six metric tons तक का एक्सपोर्ट हम लोगों ने किया है और काफ़ी कुछ पैसा जनरेट किया, लगभग 114 मिलियन डॉलर्स तक का हम लोगों ने अमाउंट जनरेट किया है अप्रैल से लेकर अक्टूबर के बीच में साल 2020-21 के अंदर, ठीक है। तो अपने आप में दुनिया के अंदर भारत कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट के मामले में, खासकर घेरकिन्स के मामले में टॉप करता हुआ नजर आएगा। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सिलेबस के अंदर आप देख पा रहे होंगे ये अलग अलग टॉपिक्स मेंशन करे गए हैं। नाउ घेरकिन्स के बारे में बात करें तो घेरकिन्स अपने आप में एक टर्म है जिसको यूज़ किया जाता है पिकल्ड अचार के लिए, यानी कि जो यहाँ पिकल्ड क्यूकम्बर के लिए, पिकल्ड अचार कह रहा हूँ, जो यहाँ पर क्यूकम्बर का अचार बना हुआ है, इसके अंदर यहाँ पर सिरका वगैरह डाला है जिसको हम लोग विनेगर वगैरह बोलते हैं। तो ये यहाँ पर बॉटल के अंदर आपको देखने को मिलेगा, एक अचार तैयार है, तो इसी का हम लोगों ने एक्सपोर्ट किया है। क्लियर हुआ। अब ये जो घेरकिन का कल्टीवेशन है, जो यहाँ पर खीरे का कल्टीवेशन आप देख पाओगे, इसकी प्रोसेसिंग, इसका जो एक्सपोर्ट है, ये सब भारत के अंदर स्टार्ट हो चुका था नाइनटीन नाइंटीज़ में। मतलब हम लोगों ने इस प्रकार से तैयार करके इसको एक्सपोर्ट करना चालू कर दिया था 1990 से ही। और सबसे पहली शुरुआत कहाँ पे हुई थी? कर्नाटका के अंदर, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कर्नाटका जो कि स्टेट है साउथ इंडिया के अंदर। देन उसके बाद आप देख पाओगे तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, यहाँ सभी जगह पर यहाँ पर एक तरीके से इसकी शुरुआत हुई और फिर यहीं से एक्सपोर्ट करने लगे हम लोग घेरकिन्स को। उसके बाद अब यहाँ पर घेरकिन्स की फेवरेबल कंडीशन क्या है, मतलब कि कौन से सॉइल, कौन सी मिट्टी में यहाँ पर ग्रो होता है। देखो यहाँ पर क्या है, घेरकिन्स यहाँ पर अगर आप लोग देख पाओगे तो एक इसके लिए टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है, 15 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर चाहिए, प्लस उसके बाद यहाँ पर 15 डिग्री सेल्सियस से कम के, मतलब 15 डिग्री सेल्सियस से कम नहीं होना चाहिए और 35 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। नॉट लेस देन 15 डिग्री और not more than 35 degree centigrade, ठीक है। सेंटीग्रेड में मतलब आप कह सकते हो ये देखने को मिलेगा। तो इससे ज़्यादा, इस ना इससे कम टेम्परेचर हो, ये टेम्परेचर बिल्कुल फेवरेबल है। इस टेम्परेचर के अंडर में अगर हम बात करें तो घेरकिन्स का काफ़ी अच्छी तरीके से कल्टीवेशन किया जा सकता है। उसके बाद बताया गया लगभग 15% का जो प्रोडक्शन है भारत का, ठीक है, मतलब 15% का जो प्रोडक्शन आप देख पाओगे पूरे दुनिया भर का देखने को मिलेगा घेरकिन का, वो इंडिया यहाँ पर पूरा कर रहा है। तो इंडिया के अंदर फिर से मैं बता रहा हूँ प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और घेरकिन्स आज के टाइम पर करेंटली भारत 20 से ज़्यादा देशों के अंदर एक्सपोर्ट कर रहा है, चाहे वो नॉर्थ अमेरिका हुआ, यूरोपियन कंट्रीज हुई, ओशियानिक कंट्रीज हुई, USA, France, Germany, Australia, Spain, South Korea, Canada, Japan, Belgium, Russia, China, Sri Lanka, Israel, तो इन सभी कंट्रीज में हम लोग इन घेरकिन्स को आज के टाइम पर एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है? देखो इंपॉर्टेंस यही है कि हमारे फार्मर्स को फायदा होगा। जो घेरकिन्स हैं यहाँ पर ये ग्रो किए जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो कि, और अभी मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के बारे में बताऊंगा, बट उससे पहले ये भी जान लो जो घेरकिन्स है यहाँ पर ये ज़्यादातर ग्रो किए जा रहे हैं छोटे जो हमारे फार्मर्स हैं, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं, इनके थ्रू ग्रो किए जा रहे हैं। अब बताया ये भी गया कि आज के टाइम पर लगभग एक लाख से ज़्यादा जो छोटे हमारे फार्मर्स हैं, छोटे किसान भाई हैं, वो सब एंगेज हैं इसके अंदर, मतलब वो सब यहाँ पर इनका प्रोडक्शन कर रहे हैं, उससे इनकम जनरेट कर रहे हैं। और ये बेसिकली जो भी काम होता है ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पर होता है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का मतलब है, इसको हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, एक अग्रीमेंट होता है फार्मर्स, या फिर आप देखो फार्मर हो गया एक तरफ, किसान ने खीरा उगाया, दूसरी तरफ क्या हो गया, जो इसको प्रोसेस करेगा, इसको तैयार करेगा, ठीक है, इसको बॉटल वगैरह में भरेगा, इस प्रकार से जो तैयार वगैरह करेगा वो एक दूसरी कंपनी है। तो उनके बीच में और फार्मर्स के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। उस कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आप कह सकते हो ये यहाँ पर प्रोडक्शन होगा, प्रोडक्शन करने के बाद वो फार्मर्स उसको बेचते हैं कि हाँ भाई इतना कॉन्ट्रैक्ट है, इतना हम लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं और इतना हम लोग यहाँ पर बेचेंगे, इतना अमाउंट हम लोग लेंगे। तो एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर सारी चीज़ें चल जाती हैं, तो उसी को हम लोग कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग बोलते हैं। ज़्यादा इसमें मतलब कि माथा पीटने की ज़रूरत नहीं है, बट बहुत सिंपल सा यहाँ पर फंडा ये देखने को मिलेगा। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर इसका इंपॉर्टेंस क्या मैंने आपको बता दिया। नाउ अब इसको एक्सपोर्ट करने के पीछे का मेन जो बॉडी आपको देखने को मिलेगा उसको उसको हम लोग बोलते हैं अपीडा। जब भी एग्रीकल्चर के अंदर आप देख पाओगे बॉडी के बारे में चर्चा की जाती है तो एक टॉप की बॉडी आती है अपीडा। अपीडा की फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर? Agriculture and processed food product export development authority यहाँ पर ये देखने को मिलेगी। ये बेसिकली एक अथॉरिटी है जिसको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू बनाया गया था, जो कि आज के टाइम पर ministry of commerce and industry के कंट्रोल में आती है। और ये बेसिकली ध्यान रखती है कि हमारा जो एक्सपोर्ट है, ठीक है, हमारा जो एक तरीके से एक्सपोर्ट का एक्सपोर्ट के साथ साथ जो यहाँ पर एक्सपोर्ट प्रमोशन हुआ, डेवलपमेंट हुआ, उसके ऊपर ध्यान रखती है अच्छे से। प्लस उसके बाद लगभग यहाँ पर fruits, vegetables, meat product, dairy product, alcoholic, non alcoholic beverages, सब कुछ यहाँ पर एक कवर किए जाते हैं इस बॉडी के अंदर। इस बॉडी का मेन काम है हम लोग एक्सपोर्ट को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा सकें, अपने कंट्री से एक्सपोर्ट को प्रमोट कर सकें, ठीक है। एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा तो डेफिनेटली हम लोग ज़्यादा पैसा भी कमा पाएंगे। क्लियर हुआ? आई होप आप लोग ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर कर गए होंगे। नाउ हम लोग यहाँ पर देखेंगे अपने क्वेश्चंस को। अब यहाँ पर अगर आपने वीडियो अच्छे से सुना है तो इन क्वेश्चंस को आप लोग आराम से सॉल्व कर पाओगे। पहला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है कि इंडिया इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन को अचीव करेगा, लगभग 300 बिलियन डॉलर तक का टारगेट है, ये कौन से साल तक अचीव करने के बारे में चर्चा की गई है। अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, इन्होंने डायरेक्ट किया दिल्ली और हरियाणा को कि आप enforcement sorry environment management plan को लागू करो। और बेसिकली ये जो प्लान लागू करने के बारे में चर्चा की गई है ये एक झील के लिए चर्चा की गई है। उस झील का नाम क्या है, उस झील के अंदर से पोल्यूशन कम करने के बारे में चर्चा की जा रही है, तो उस झील का नाम बताना है। अगला क्वेश्चन, कुछ रिसर्चर्स हैं केरला के जिन्होंने अभी दो नई फंजाई की प्रजातियों को आइडेंटिफाई किया है ना, वो जो फंजाई की प्रजाति वो कौन सी फैमिली से, कौन से जीनस से बिलोंग करती हैं, उस जीनस का नाम बताना है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में इंटरनेशनल काउंटर टेररिज्म कॉन्फ्रेंस 2022 को ऑर्गेनाइज किया गया था किस पर्टिकुलर बॉडी के थ्रू? आप देख पाओगे यहाँ पर इसका एक्रोनिम है, इसकी फुल फॉर्म आप लोग बता सकते हो।
लास्ट क्वेश्चन, जो घेरकिन्स और कमर्शियल क्यूकम्बर्स आपको देखने को मिलेंगे, ये दोनों एक सेम स्पीशीज से बिलोंग करते हैं, ठीक है। हाँ, ये शायद मैं बताना भूल गया हूँ आर्टिकल के अंदर, शायद हम लोगों ने स्किप कर दिया। तो घेरकिन्स और कमर्शियल क्यूकम्बर दोनों एक ही प्रजाति से बिलोंग करते हैं, उस प्रजाति का नाम क्या है, तो मैं आप लोगों को चलो इसका आंसर बता देता हूँ, ठीक है। हाँ हाँ, शायद हम लोगों ने पूरा स्लाइड नहीं नहीं स्लाइड स्किप नहीं किया है, ऊपर पर रह गया था। तो घेरकिन्स और क्यूकम्बर आप देख पाओगे ये दोनों एक प्रजाति से बिलोंग करते हैं, उस प्रजाति का नाम है क्यूक्यूमिस सैटिवस, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रख सकते हो। क्लियर हुआ? आई होप आप लोग सारी चीज़ें अच्छे से समझ गए होंगे। नाउ आप देख पाओगे आंसर्स मैंने प्रोवाइड करवा दिए, इस आंसर्स को भी आप लोग चेक कर सकते हो, बट पहले खुद सॉल्व करना तो ज़्यादा बेटर रहने वाला है। इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों को इस नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।